Rajasthan में हुए विधानसभा चुनाव में बम्पर जीत हासिल करके बहुमत प्राप्त करने वाली भारतीय जनता पार्टी अब तक मुख्यमंत्री का नाम फाइनल नहीं कर पाई है। माना जा रहा है कि राजस्थान की पूर्व सीएम Vasundhara राजे और भाजपा के केंद्रीय नेतृत्व के बीच सीएम के पद को लेकर ठनी हुई है। इसी वजह से सीएम के नाम में देरी हो रही है। ऐसे में बड़ी खबर सामने आ रही है कि तिजारा सीट से विधायक और पार्टी के पूर्व सांसद बाबा बालकनाथ ने दिल्ली में भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda से मुलाकात की है। इस मुलाकात ने राजस्थान की सियासत में एक बार फिर से हलचल बढ़ा दी है। बाबा बालकनाथ राजस्थान की अलवर सीट से लोकसभा के सांसद हैं। भाजपा ने उन्हें राजस्थान विधानसभा चुनाव में तिजारा सीट से मैदान में उतारा था। इस सीट से जीत हासिल करके वह विधायक बन गए हैं। बालकनाथ की जीत के बाद से ही राज्य में सीएम पद के लिए वह मजबूत दावेदार बने हुए हैं। ऐसा माना जा रहा है कि बालकनाथ सीएम पद की रेस से बाहर हो गए हैं, लेकिन सांसदी से इस्तीफा देते ही एक बार फिर से सीएम पद के लिए उनका नाम सामने आने लगा है। सीएम पद के दावेदारी पर बाबा बालकनाथ ने कहा है कि पार्टी उन्हें जो भी जिम्मेदारी देगी वह उसे निभाने के लिए तैयार हैं। राजस्थान में सीएम पद को लेकर जारी कयासों के बीच पूर्व सीएम Vasundhara राजे ने भी गुरुवार को JP Nadda से मुलाकात की थी। पूरे दिन भाजपा के शीर्ष नेताओं के साथ Vasundhara की मुलाकात टल रही थी। हालांकि रात होने तक JP Nadda ने उन्हें मिलने का समय दिया। Vasundhara राजे अपने बेटे लोकसभा सांसद दुष्यंत सिंह के साथ JP Nadda से मिलने पहुंची थीं। बता दें कि दुष्यंत सिंह पर Vasundhara के लिए विधायकों की गोलबंदी का आरोप लग रहा है। माना जा रहा है कि इस मामले में Vasundhara ने अपनी सफाई दे दी है। बताया गया है कि बागियों के चलते करीब 10 से ज्यादा सीटें भाजपा ने खो दी हैं। सूत्रों के मुताबिक भाजपा इन चुनाव में 130 तक सीटें जीतने का अनुमान लेकर चल रही थी, लेकिन 115 सीटें ही मिल पाईं। खास बात यह है कि इनमें से ज्यादातर नाम राजे के समर्थकों के बताए गए हैं। इनमें जयपुर, अलवर, चूरू, नागौर समेत पूर्वी राजस्थान के कुछ अन्य जिले भी शामिल हैं। मौजूदा हालातों में इस वक्त भाजपा पदाधिकारियों और Vasundhara राजे के बीच सीधे तौर पर टकराव की स्थिति नजर आ रही है। चुनाव नतीजे आने के दूसरे दिन ही राजे ने अपने आवास पर विधायकों को रात्रि भोज के लिए आमंत्रित किया था। इसमें करीब 40 विधायक शामिल होने पहुंचे थे। इनमें से कुछ विधायकों ने बाहर आकर राजे को मुख्यमंत्री बनाए जाने की मांग भी सार्वजनिक रूप से रख दी थी। इसके दो दिन बाद ही विधायकों को रिजॉर्ट में ले जाने की घटना भी घट गई। इन सभी बातों का भी रिपोर्ट में जिक्र किया गया है। वहीं शुक्रवार को BJP ने राजस्थान समेत तीनों पट्टी के राज्यों में सीएम फेस के लिए ऑब्जर्वर नियुक्त कर दिए हैं। राजस्थान के लिए पार्टी ने रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, राज्यसभा सांसद सरोज पांडे और महाराष्ट्र BJP के नेता विनोद तावड़े को नियुक्त किया है। अब माना जा रहा है कि रविवार को राजस्थान में विधायक दल की बैठक होगी, जिसके बाद सीएम का नाम फाइनल हो जाएगा।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।